तो बच्चों कैसे हैं आप सब, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बच्चों जो क्लास ट्वेल्थ का आपका प्री बोर्ड एग्ज़ाम हुआ है 2020-21 का सब्जेक्ट है आपका हिंदी इलेक्टिव, तो इसका सॉल्यूशन वीडियो है बच्चों ये। इसके अंदर हम इस पेपर को सॉल्व करेंगे, ठीक है ना, आप और मैं मिल करके, ठीक है। तो ये मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है बच्चों, इवनिंग शिफ्ट के पेपर का सॉल्यूशन वीडियो भी जो है सो कि आपको कल शाम को मिल जाएगा, ठीक है ना। कोशिश करूंगा कल दोपहर या कल सुबह तक ही मिल जाए आपको, अभी पेपर आ गया है मेरे पास, ठीक है। तो चलिए इस इस वीडियो में इस पेपर को सॉल्व करते हैं, हमारा हिंदी का जो मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है। तो शुरू करते हैं वीडियो। देखिए जो हमारा अस्सी नंबर का ये पेपर आता है, ठीक है ना, और टाइम अलाउड जो किया जाता है वो तीन घंटे किया जाता है, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं अब आगे देखिए, अगर आप सामान्य निर्देश जो है जनरल इंस्ट्रक्शंस जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, अगर वो पढ़ना चाहते हैं तो ये वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पर देखिए पैसेज वाले क्वेश्चंस हैं और एमसीक्यू क्वेश्चंस बहुत सारे पूछे गए हैं आपसे, तो मैं पैसेज नहीं पढ़ूंगा, आपका डायरेक्ट आंसर बताऊंगा उसका, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर खंड अ है हमारा, ठीक है ना, इसके अंदर वस्तुपरक प्रश्न दिए गए हैं आपके, उसको जैसे कि ध्यानपूर्वक पढ़ के आपको उत्तर देना है। तो क्वेश्चन नंबर पहले का हम लोग उत्तर देख लेते हैं, ठीक है। पहले का जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है हम लोगों से, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर मानव में एक अजीब विसंगति है, ठीक है ना। तो जो पहले का जो सही उत्तर होगा बच्चों वो क होगा, अहंकार होगा आपका ये, ठीक है। तो पहले का सही उत्तर क्या होगा हमारा, अहंकार। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए जो हमारा दूसरा क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है बच्चों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मानव की अंतर्हीन महत्वाकांक्षा किसके लिए अहितकर साबित हो रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है सो कि जो दूसरा क्वेश्चन है बच्चों, इसका जो सही उत्तर होगा ये आपका ख होगा, ये सेकंड वाला जो है सो कि इसका सही उत्तर होगा, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं, अब अगला प्रश्न देख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन हमसे देखिए क्या पूछ रहा है कि मानव स्वयं को ऊंचाई तक पहुंचाने के लिए क्या करता है, ठीक है ना। तो ये जो तीसरा क्वेश्चन है बच्चों, इसका जो सही उत्तर होगा आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे चार ऑप्शन, तो ये पहले वाला जो है सो कि इसका सही उत्तर होगा, क इसका सही उत्तर होगा कि दूसरों को नीचा दिखाना, ठीक है ना। मानव स्वयं को ऊंचाई तक पहुंचाने के लिए क्या करता है, दूसरों को नीचा दिखाता है, ठीक है। तो I hope कि थर्ड क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, फोर्थ क्वेश्चन देख लीजिए बच्चों। फोर्थ क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे कि विलासिता व क्रूरता हावी हो जाती है, ठीक है ना। यहाँ पर चार ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, कि विलासिता और क्रूरता जो है हावी हो जाती है। वो कब हावी हो जाती है, जब ये पहला ऑप्शन सही होगा, जब सत्ता का अहंकार जागने लगता है ना, सत्ता का अहंकार जो होता है आपका वो जागने लगता है, तब जो है सो कि हमारा ये विलासिता की क्रूरता वो ये सब चीज़ें हावी हो जाती हैं, ठीक है ना। तो क इसका सही उत्तर होगा फोर्थ का। आगे चलते हैं बच्चों, फिफ्थ क्वेश्चन देख लीजिए। पांचवा क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमसे कि दूसरों की छोटी सी भूल अपराध कब लगने लगती है, ठीक है। तो जो पांचवा क्वेश्चन है बच्चों आपका कि दूसरों की छोटी सी भूल अपराध कब लगने लगती है, तो ये ख होगा आपका सही उत्तर कि अहंकार के वशीभूत होने पर, ठीक है ना।
तो ये आप लिख सकते हैं, पांचवें का जो सही उत्तर होगा वो ख होगा। आगे चलते हैं, छठा प्रश्न देख लीजिए बच्चों। छठा प्रश्न हमसे पूछ रहा है कि स्वार्थ के वशीभूत, ठीक है ना, मानव का व्यवहार हो जाता है। जब स्वार्थ का वशीभूत आता है तो मानव का जो व्यवहार है वो हो जाता है। तो जहाँ तक हमें ऐसा लग रहा है ना, ठीक है ना, जो छठा प्रश्न है आपका, छठे प्रश्न का उत्तर जो होना चाहिए वो क होना चाहिए, ठीक है ना, आपका क्रूरतापूर्ण, ठीक है। और बाकी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी बताइए कि आपको क्या लगता है इसका उत्तर क्या होना चाहिए, ठीक है बच्चों। और इसी के साथ साथ मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहता हूँ, ठीक है। वैसे तो हर सॉल्यूशन वाले वीडियो में ये बात बोलने का प्रयास करता ही हूँ मैं आपको कि जो भी आंसर हम बता रहे हैं वो आज तक का जो हमारा एक्सपीरियंस है, जो अनुभव है, जो तजुर्बा है, उसके आधार पर बता रहे हैं, ठीक है। हमारे पास CBSE ने कोई भी आंसर की नहीं भेजा है आपके इस जो पेपर आया है इसका, प्री बोर्ड एग्जाम के पेपर का, ठीक है। तो जो भी आंसर हम बता रहे हैं वो अपने तजुर्बे के आधार पर बता रहे हैं, जो हमारा तजुर्बा है आज तक का, ठीक है, टीचिंग लाइन में। और 95% जो क्वेश्चंस के आंसर होंगे वो सही होंगे, 5% अगर इधर उधर हो जाता है तो आप अपना दिमाग लगा करके उसको सही कर लीजिएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे लगभग सभी क्वेश्चन के आंसर सही होते हैं हमारे, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, सातवां प्रश्न कि मानव का स्वाभिमान समय के साथ परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। तो इसके अंदर जो है सो कि चार ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं सातवें के अंदर, सॉरी हाँ सातवें के अंदर। तो इसका जो है सो कि अहंकार में, ठीक है, मानव का जो स्वाभिमान है वो समय के साथ परिवर्तित हो जाता है अहंकार में, तो ये आप ख लगा देंगे इसका सही उत्तर। आठवां प्रश्न देखिए बच्चों, आठवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। आठवां प्रश्न पूछ रहा है कि मानव दूसरों का शोषण व दूसरों की भावनाओं से खिलवाड़ करता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप चार ऑप्शन देख पा रहे होंगे बच्चों। तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों वो ये ग वाला होगा कि स्वयं की असीमता को जो है सो कि अस्मिता को ऊंचाई देने के लिए, तो ये ग आप इसका सही उत्तर लगा देंगे। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। नौवां प्रश्न हमसे क्या पूछ रहा है कि मानव क्रोधित हो जाता है, कब हो जाता है क्रोधित, ठीक है। तो नौवे का जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका ग, ठीक है, अपना छोटा सा विरोध होने पर, ठीक है ना। मानव मानव जो है कब क्रोधित हो जाता है, अपना छोटा सा विरोध होने पर। अगर आप पैसेज देखना चाहते हैं, उनमें पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ लीजिए, मैं डायरेक्ट आंसर बताता चल रहा हूँ आपको, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखते हैं, दसवां प्रश्न कि मानव का अहंकार शत्रु है, किस चीज़ का शत्रु है। तो जो, जो दसवां क्वेश्चन है बच्चों, इसका जो सही उत्तर है वो क होगा आपका, सफलता व संतुष्टि का जो है सो कि आपका शत्रु है मानव का अहंकार, ठीक है। तो ये हो गया आपका दसवां। अब इसमें अथवा दे रखा है, अथवा के अंदर भी यही पूरा का पूरा पैसेज है, ये पूरा का पूरा जो है सो कि, और इसको पढ़ करके जो है सो कि हमें आ, सही उत्तर बताना है। तो इसका भी मैं आपको आ, सारे के सारे उत्तर बता देता हूँ, आंसर्स बता देता हूँ, ठीक है ना। तो अथवा जो है हमारा उसके अंदर पहला क्वेश्चन जो पूछ रहा है आपसे कि सेवा भाव से मानव मन में विकसित होता है, ठीक है ना, मानव मन में क्या विकसित होता है। तो जो इसका सही उत्तर होना चाहिए बच्चों वो जहाँ तक हमें लग रहा है इसका ख होता है, ठीक है ना, आदर भाव से, ठीक है ना बच्चों। तो ये है, एक बार आप कमेंट करके भी बता दीजिए कि आपने जो इसका अथवा वाला क्वेश्चन है, पहले का अथवा, उसका पहले क्वेश्चन में यानी इस वाले क्वेश्चन में क्या आपने इन चारों में से कौन सा ऑप्शन लगाया था, ठीक है ना। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, दूसरा प्रश्न है कि सेवा को जीवन मंत्र बनाने वाले व्यक्ति की सोच कैसी हो जाती है, ठीक है ना। तो इसका चार ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों। तो दूसरे का जो सही उत्तर होगा बच्चों ये आपका ग होगा कि हर किसी को ऊंचाई पर जाते देख सुख को होने की सोच रखना, ठीक है। तो ये इसका सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला तीसरा प्रश्न देख लेते हैं अपना। तीसरा प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है कि सेवा करने की इच्छा मात्र की सहायता होती है, सेवा करने की इच्छा मात्र ही सहायता होती है, ठीक है। ये मैं सहायता बोल रहा हूँ, माफ़ी चाहूँगा उसके लिए, प्रोनाउंसिएशन कभी-कभी हो जाता है इधर उधर, ठीक है ना। तो इसको मैं करेक्ट करना चाहूँगा। ये जो है प्रोनाउंसिएशन कुछ इस तरह से होगा इसका कि सेवा करने की इच्छा मात्र ही सहायक होती है, ठीक है ना। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों ये आपका थर्ड क्वेश्चन जो है इसका सही उत्तर होगा ये आपका ख वाला, ठीक है ना, कि जीवन को माधुर्यपूर्ण बनाने में, ठीक है ना। तो ये तीसरे का ख सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं, चौथा प्रश्न देखिए बच्चों। चौथा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि निश्चल भावों व विचारों का आदान प्रदान संभव है, ठीक है ना। तो चौथे का जो सही उत्तर है बच्चों ये क वाला होगा, निस्वार्थ सेवा से, ठीक है ना बच्चों। आगे चलते हैं, अब अगला प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि सेवा भाव से मन हो जाता है, क्या हो जाता है मन, ठीक है। तो पांचवे का जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका क, तृप्त हो जाता है मन। क्या हो जाता है? तृप्त हो जाता है। आगे चलते हैं बच्चों, छठा प्रश्न देखिए। छठा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि किसी के मन को सुकून पहुंचाने में सहयोगी है। अब क्या सहयोगी होता है हमारा किसी के मन को सहयोग पहुंचा, मतलब सहयोग पहुंचाने के लिए चीज़ें, तो ये क इसका सही उत्तर होगा बच्चों। हमारे जो मीठे बोल होते हैं ना और हमारे चेहरे की जो मुस्कान होती है वो किसी के भी मन को सुकून पहुँचाने में सहयोगी होता है, ठीक है बच्चों। तो इसका जो सही उत्तर होगा क होगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, सातवां प्रश्न है कि वास्तविक गरीबी है, ठीक है ना। तो वास्तविक गरीबी क्या होती है हमारी? आत्मा की गरीबी, ये आपका पैसेज में दे रखा है, ठीक है। तो वास्तविक गरीबी होगा हमारा आत्मा का गरीबी। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, आठवां प्रश्न देखते हैं अब हम कि सबके कल्याण की कामना सपरिणाम परिलक्षित होता है, ठीक है ना। तो आठवें प्रश्न का जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका क, ठीक है। यहाँ पर आप क देख पा रहे होंगे, घबराहट व बेचैनी से मुक्ति मिल जाना, ठीक है ना। तो ये आपका सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला है हमारा नौवां प्रश्न कि धर्म, अर्थ, काम व मोक्ष समाहित हो जाता है, ठीक है ना। तो जो आपका नौवां प्रश्न है बच्चों, इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका क, सबके कल्याण की कामना की भावना से, ठीक है। तो इसका ये सही उत्तर आप लगा देंगे। आगे चलते हैं बच्चों, अगला दसवां प्रश्न देख लीजिए। दसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि खुशियां बढ़ती हैं, तो आपको पता ही होगा खुशियां कैसे बढ़ती हैं, बांटने से बढ़ती हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पहला क्वेश्चन पूरा। अब आगे चलते हैं बच्चों, अब हम देख लेते हैं दूसरा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। यहाँ पर भी पूरा का पूरा ये पैसेज दिया हुआ है, इसको आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जो है सो कि डायरेक्ट इसका आंसर देख लेते हैं दूसरे का। तो दूसरे का जो पहले का उत्तर होगा बच्चों, पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है हमसे कि कुएं के पास जाकर भी प्यास जो है सो प्यासा का प्यास रह जाता है, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन का जो आंसर है दूसरे का पहला, इसका क होगा आपका, दोषी व्यक्ति जो होता है ना वो होगा आपका, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। दूसरा जो प्रश्न है कि जीवन भी कुएं की तरह है, ठीक है ना। तो दूसरा प्रश्न जो है आपका, उसका भी उत्तर जो है सो कि वो होगा आपका ये पैराग्राफ के अनुसार वो है अथा अगम, ठीक है। तो ये दूसरे का क होगा आपका। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, तीसरा प्रश्न क्या है हमारा, बड़ी बड़ी रस्सियाँ बटिया का भाव है, ठीक है ना, मतलब बड़ी बड़ी रस्सियाँ जो है बंटी का भाव है, ठीक है, बटी का, ये आप कह सकते हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों ये तीसरे का, वो भी आपका क होगा, सफलता पाने हेतु योजना बनाना, ठीक है। तो क इसका सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला है हमारा फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है हमसे कि मानव जीवन सभी प्रकार के प्रयासों के उपरांत भी प्यासा रह जाता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर बताना है बच्चों आपको फोर्थ का। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों ये घ वाला होगा, कमियों के लिए दूसरों को दोष देने के कारण, ठीक है। तो इसका सही उत्तर आपको लगाना था घ, ठीक है, सॉरी ग, ग से गमला वाला ग, ठीक है। आगे चलते हैं, अब पांचवा क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। पांचवा क्या पूछ रहा है हमसे, दूसरे का पांचवा, वो पूछ रहा है कि चिन्हा नहीं डैश यहाँ असंख्य छिद्रों के माध्यम से संकेत किया गया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा बच्चों वो क होगा आपका, मानव की कमियों की ओर बताया गया है, ठीक है। तो क इसका आप सही उत्तर लगा देंगे। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, छठा प्रश्न है कि असफलता प्राप्त होने पर मानव को जांच परख करनी चाहिए, ठीक है। तो जो छठा प्रश्न है बच्चों, इसका जो सही उत्तर होगा आपका ग होगा, यानी कि अपनी कमियों की जांच करनी चाहिए जब असफलता मिलती है मानव को तो, ठीक है। आगे चलते हैं, अब हम अगला प्रश्न देख लेते हैं बच्चों। अगला प्रश्न है सातवां प्रश्न कि और तूने दोष डैश पंक्ति का क्या आशय है, ठीक है। तो जो सातवां प्रश्न है बच्चों, उसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ख, असफलता के लिए दूसरों को दोषी मानना, ठीक है। तो सातवें का जो आंसर होगा वो ख होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लेते हैं, आठवां प्रश्न। तो देखिए आठवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे, यहाँ पर देखिए कि प्रस्तुत काव्यांश से प्रेरणा मिलती है, ठीक है। तो ये जो आठवां है इसका सही उत्तर होगा बच्चों आपका घ होगा, यानी कि दो चीज़ें होती हैं, पहला आपका सफलता पाने हेतु अपने किए गए कार्यों का मूल्यांकन करने की, और दूसरा है आपका मूल्यांकन कार्य कर उसमें सुविधा सॉरी सुधार करने की, ठीक है। तो ये आपका क और ख दोनों आप लगा सकते हैं। आगे चलते हैं बच्चों, इसी के अंदर अथवा दे रखा है। आप देखिए अथवा में पूरा पैराग्राफ दे रखा है और वही आपसे ऑप्शन वाले क्वेश्चन पूछे हैं, ठीक है। तो दूसरे का अथवा आ जाते हैं। अब दूसरे का अथवा में देखिए पहला क्वेश्चन जो आपसे पूछा है, क्या पूछ रहा है कि मनमोहिनी प्रकृति की गोद में बसा है, वो कौन बसा है? तो वो हमारे भारत है, इंडिया है। तो पहला आप इसका सही उत्तर लगा देंगे। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न है कि उसका पद प्रक्षालन निरंतर कर रहा है, ठीक है ना। तो जो दूसरा है उसका जो सही उत्तर है वो होगा आपका समुद्र, क इसका आप सही उत्तर लगा देंगे। आगे चलते हैं बच्चों, तीसरा क्वेश्चन देखिए कि भारत के फूलों का स्वरूप है, ठीक है। तो जो तीसरा क्वेश्चन है बच्चों उसका जो सही उत्तर होगा आपका क व ख दोनों होगा, ठीक है ना। सुगंधित भी है, सुंदर भी है, प्यारे भी है और दिन रात हंसने वाले भी है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो आपका क व ख दोनों होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है हमारा आ, ये जो है सो कि आपका चौथा प्रश्न है कि भारत की नदियां हैं, ठीक है ना, क्या है भारत की नदियां। तो चौथे क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका क व ख दोनों होगा, ठीक है बच्चों। तो इसके अंदर क्या है कि भारत की नदियां क्या है, पहला है आपका अमृत समान जल से परिपूर्ण है और दूसरा है आपका ख यानी कि देशों को निरंतर सींचने वाली नदियां हैं। तो इसका जो सही उत्तर हो गया आपका क्या हो गया, आपका घ हो गया कि क व ख दोनों जो है सही उत्तर है। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि भारत देश जगदीश का दुलारा है, ठीक है ना। तो भारत देश जो है जगदीश का दुलारा है, ठीक है बच्चों। तो ये पांचवा प्रश्न है, इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों ये होगा आपका घ यानी कि नाना प्रकार के वैभव व सुख समृद्धि से युक्त होने के कारण, ठीक है। तो ये आप लगा देंगे इसका उत्तर। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न है हमारा छठा प्रश्न कि भारत भूमि आनंदमय है, ठीक है। तो छठे प्रश्न का जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका ग यानी कि मैदान, ठीक है ना, गिरी व वनों से वनों में महकती हरियाली के कारण जो भारत की भूमि है वो आनंदमय है, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं, अब अगला प्रश्न देख लेते हैं, सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है बच्चों कि स्वर्ण या सुख निहित अलंकार है। तो इसके अंदर जो है सो कि आप लिख सकते हैं बच्चों सातवें के अंदर कि जो है सो कि ये उपमा अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार है, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लेते हैं अब हम। अगला प्रश्न है हमारा आठवां प्रश्न। तो देखिए आठवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि भारत संसार जो है सो भारत जो है सो कि संसार कर शिरोमणि है, ठीक है ना, शिरोमणि है, इसका आपको सही उत्तर बताना है। तो देखिए थोड़ा सा ना पर्यायवाची शब्द दे करके क्वेश्चन घुमाने का प्रयास किया गया है आपसे इन सभी प्रश्नों में जो अभी तक मैंने आपको बताया। तो आठवें का जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका क, ठीक है ना, यानी कि हिमालय मुकुट के कारण जो भारत है वो संसार कर शिरोमणि है, ठीक है ना। तो ये आठवें का क सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला हमारा तीसरा प्रश्न देखिए, आप तीसरे प्रश्न में आ गए हम लोग। तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उचित विकल्पों का चयन करना है हमें, ठीक है ना। तो इसमें देखिए पहला प्रश्न है कि अच्छे फीचर में जरूरी है, अब क्या जरूरी है अच्छे फीचर के अंदर, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हैं ग होगा, ठीक है ना।
यानी कि क व ख दोनों, फोटो भी जरूरी है और रेखांकन व ग्राफिक्स भी जरूरी है अच्छे फीचर के अंदर, तो आप ये लिख सकते हैं बच्चों। आगे चलते हैं, दूसरा प्रश्न देखिए, कौन सा पत्रकारिता का रूप नहीं है, ठीक है ना। तो पत्रकारिता का रूप कौन सा नहीं है वो आप ये ग लगा देंगे, यानी कि सृजनात्मक पत्रकारिता, ये पत्रकारिता का रूप नहीं है। आगे चलते हैं बच्चों, थर्ड क्वेश्चन देखिए कि संपादकीय जो है सो कि माना जाता है। अब क्या माना जाता है, ठीक है ना, तो तीसरे का आपको बताना है, तो वो होगा आपका अखबार की आवाज़, ये सही उत्तर होगा इसका, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, चौथा प्रश्न कि इंटरनेट पत्रकारिता लोकप्रिय है, तो क्यों लोकप्रिय है, इसके अंदर आप क और ख दोनों होगा, घ लगा देंगे कि सूचनाओं की तीव्र गति से मतलब पहुंचाने के लिए भी लोकप्रिय है और सारे माध्यमों का समागमन भी है इसके अंदर, ठीक है ना, तो ये आप लगा देंगे, तो यानी घ इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लेते हैं, पांचवा प्रश्न कि अखबार जो है सो कि लोकतांत्रिक समाज में भूमिका निभाता है, तो इसके अंदर पहला भी होगा यानी कि पहरेदार व शिक्षक की भी भूमिका निभाता है, और दूसरा है जनमत निर्माण की भी भूमिका निभाता है, ये दूसरा भी होगा, यानी कि आपका सही उत्तर बन जाएगा इसका घ, तो ये आप इसका सही उत्तर लिख देंगे, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, अब हमारा आ जाता है बच्चों चौथा क्वेश्चन, इसके अंदर भी जो है सो कि आपको वही दिया गया है पैराग्राफ और उसको पढ़ करके प्रश्नों के उत्तर देने, काव्यांश वाला क्वेश्चन है बेसिकली ये, ठीक है ना। तो इसका जो है सो कि आंसर मैं आपको बता देता हूँ एक एक करके। देखिए पहले का जो आंसर होगा हमारा कि यह गीत कवि जयशंकर प्रसाद के किस नाटक से अवतरित है, ठीक है ना। तो इसके अंदर आप लिख सकते हैं बच्चों ये चंद्रगुप्त जो है सो कि उससे अवतरित है, ठीक है ना। यह गीत जयशंकर प्रसाद के जो नाटक है उसके चंद्रगुप्त मौर्य से अवतरित है। आगे चलिए, अगला प्रश्न है हमारा दूसरा प्रश्न कि बरसाती आंखों के बादल से अर्थ व्यंजित होता है, ठीक है। तो जो दूसरे का जो सही उत्तर होगा बच्चों वो घ होगा आपका, ठीक है ना, यानी कि क व ख दोनों होगा, ठीक है। भारतीयों की करुणा का भी देखने को मिलता है और भारतीयों की दया भाव का भी हमें ये चीज़ें देखने को मिलता है, तो घ आप इसका उत्तर लगा सकते थे, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा तीसरा प्रश्न कि उड़ते खग डैश में अर्थ निहित है, ठीक है। तो जो तीसरे का सही उत्तर होगा बच्चों वो क होगा हमारा, भारत में आश्रय पाने की इच्छा रखने वाले लोगों की, ठीक है। तो इसका सही उत्तर आपका क होगा बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, चौथा प्रश्न है कि हेम कुंभ में अलंकार निहित है, ठीक है ना। तो जो आपका हेम कुंभ है, चौथा प्रश्न ये आप देख सकते हैं, उसमें अलंकार जो निहित है वो है आपका रूपक अलंकार। कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न कि उष्मा रूपी नायिका के अवतरित होने को दर्शाया गया है, ठीक है। तो जो पांचवे का सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका क व ख दोनों, यानी कि घ इसका सही उत्तर होगा। और क देखिए क्या है कि भारत भूमि को आ, सुखों से भरने के रूप में देखा जाता है और भारत के सभी प्राणियों को हर्षोल्लास से भरने के रूप में देखा जाता है। तो इसका घ सही उत्तर होगा। ठीक है बच्चों, अब आगे चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न है। ठीक है, इसमें भी हमें पढ़ के उत्तर देना है। ठीक है, तो इसके अंदर भी हम मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। इसका पांचवें प्रश्न का देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा है हमसे कि प्रस्तुत गद्यांश के लेखक है कौन है प्रस्तुत गद्यांश के लेखक। तो हमारा यहाँ पर जो पांचवें का सही उत्तर है बच्चों ये ख होगा आपका, पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी जो है इस गद्यांश के लेखक है, जो यहाँ पर आप गद्यांश देख सकते हैं। आपके पास क्वेश्चन पेपर होगा तो उसको निकाल के आप पढ़ भी सकते हैं। दूसरा है हमारा कि प्रस्तुत गद्यांश किस रचना का अंश है, ठीक है ना। तो जो दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर होगा बच्चों वो आपका क होगा, सुमरिनी के मन के, ये आप लिख सकते हैं। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन देखिए बच्चों, तीसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं हमसे कि लड्डू शब्द सुनकर अध्यापक और पिता निराश हो गए, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर चार ऑप्शन दिया है और चारों में से जो सही उत्तर होगा वो आपका ग होगा, क्योंकि उन्हें उम्मीद थी कि कोई महंगी वस्तु की मांग की जाएगी, डिमांड की जाएगी, लेकिन बालक ने लड्डू मांगा, ठीक है ना। तो एक ये आप ग जो है इसका सही उत्तर लगा सकते हैं। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, चौथा प्रश्न कि बालक बच गया से तात्पर्य है, क्या तात्पर्य है आपको वो बताना है, ठीक है ना। तो बालक जो बच गया सो तात्पर्य है हमारा चौथे क्वेश्चन के अंदर वो होगा आपका ख, यानी कि बच्चे का बचपन अभी भी जीवित है, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हैं चौथे में। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, छठा सॉरी पांचवा प्रश्न है हमारा कि लेखक ने सुख की सांस क्यों ली, क्योंकि अभी डैश है, मतलब अभी तक डैश है। तो डैश के अंदर हमें क्या बताना था, पांचवें प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो क होगा आपका, क्योंकि बच्चे से पूछे जा रहे प्रश्न उसकी उम्र के लायक नहीं थे, ठीक है ना। तो ये आप लिख सकते हैं। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न जो है हमारा बच्चों वो छठा प्रश्न है और छठे प्रश्न के अंदर भी हमें उचित विकल्प का चयन करना है। तो इसके अंदर देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन क्या पूछा है कि लेखक विश्वनाथ को अपनी माँ के पेट का रंग कैसा लगता था। तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा बच्चों वो आपका क होगा, यानी कि हल्दी मिलाई हुई पूड़ी जैसा लगता था लेखक विश्वनाथ को अपनी माँ की पेट का रंग, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं, अब अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न पूछा है कि मैं ही कौन सा दिन भर पुण्य करता हूँ, तेल की मिठाई को घी कहकर बेचता हूँ, जो है सो कि ईमान गंवाने पर भी कुछ नहीं लगता, यह कथन किसका है, ठीक है। तो यह कथन जहाँ तक मेरे को लग रहा है ना, इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों आपका इसका दूसरे का वो होगा आपका जगधर का है ये वाला, ठीक है ना। तो ख इसका मुझे सही उत्तर लग रहा है। आपने क्या लिखा है इसका सही उत्तर कमेंट करके जरूर बताइएगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, तीसरा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि अपने गांव माही पहुंचकर रूप सिंह किस व्यक्ति से अपने पिता राम सिंह के बारे में पूछता है। तो जो इसका जो सही उत्तर लग रहा है बच्चों मुझे वो लग रहा है आपका क, यानी कि त्रिलोक सिंह से पूछता है आपका, ठीक है ना, क्योंकि चैप्टर के अंदर यही चीज़ें दी हुई है, ठीक है बच्चों। तो इसका जो क होगा वो सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए फोर्थ क्वेश्चन की अपने पितरों का पिंडदान करते आ, करने, मिठुआ की शादी करने व कुआं खुदवाने हेतु सूरदास ने जमा किए थे। तो कितने रुपए जमा किए थे आपके वो बताना है यहाँ पर। तो जो चौथा है उसका जो सही उत्तर है आपका वो क है, पाँच सौ रुपये से अधिक रुपए जो है सो कि उसने जमा किए थे, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए, पांचवा प्रश्न कि बिस्कोहर की माटी पाठ है, ठीक है ना। तो इसके अंदर हमें बताना है पांचवें प्रश्न के अंदर, तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों वो ख होगा, ग्रामीण जीवन के रूप में, ठीक है ना, रस व गंध को उकेरने वाला पाठ है ये, ठीक है ना। अब आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, छठा प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे कि डगडग रोटी पग पग नीर, यह बात प्रसिद्ध है, कहाँ के लिए प्रसिद्ध है? तो ये जो है सो कि आपका ख होगा, मालवा के बारे में ये चीज़ें प्रसिद्ध है, ठीक है। तो ख इसका आप सही उत्तर लगा सकते हैं बच्चों। आगे चलते हैं, अगला है हमारा मदीप के जन्म के कितने वर्षों में शैला ने आत्महत्या की, ठीक है। तो जो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका क, नौवें वर्ष में, ठीक है। तो ये हो गया आपका। और बच्चों जो हमारे एमसीक्यू क्वेश्चंस थे वो ख़त्म हो गए और अब हम आ गए हैं बच्चों खंड ब, यानी कि जो हमारा इसके अंदर जो है सो कि अब हमारा चालू हो जाता है लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, जिसके अंदर हमें पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करके आंसर देना है, ठीक है। तो इसमें पहला जो है सातवां प्रश्न पूछा है आपसे, वो ये है कि आपका कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर लगभग डेढ़ सौ शब्दों में रचनात्मक लेख लिखकर दिखाना है आपको। एक तरह से निबंध टाइप होता है आपको, ठीक है, निबंध टाइप का लिख करके दिखाना होता है, ठीक है। तो तीन यहाँ पर दे रखा है आपको, तीनों में से किसी एक पर आपको बताना है। तो इसका आपने आंसर लिख दिया होगा, मैं आपको उदाहरण के लिए इनमें से एक दिखा देता हूँ सिर्फ, वो है आपका रेलवे स्टेशन का दृश्य। इसके ऊपर जो है सो कि निबंध आप कैसे लिख सकते थे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए बच्चों, तो आई होप बच्चों आपको दिख पा रहा होगा यहाँ पर। ये देखिए बच्चों, रेलवे प्लेटफॉर्म का दृश्य पर निबंध, ठीक है। वीडियो को पॉज कर लीजिए और अगर आपको पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हैं इसको पूरा डिटेल में, ठीक है। यहाँ पर ये हो गया आपका, और मैं स्वाइप अप कर देता हूँ। ये देखिए, ये जो है सो कि इस तरह से रेलवे प्लेटफॉर्म पर भीड़ हो गया आपका, ठीक है। इस तरह से ये लिख सकते हैं आप, जो भी शब्द इसमें इस्तेमाल किए गए हैं उसी तरह से आप लिख सकते थे, और आपने लिखा भी होगा, वैसे बना करके लिखने वाला क्वेश्चन ही होता है ये, ठीक है। सामान की बिक्री हो गई आपकी, छोटे भारत का दृश्य देख सकते हैं, इस तरह से आप लिख सकते थे। और आगे चले तो कुछ इस तरह से छोटे भारत के दृश्य के अंदर यहाँ पर देखें तो कुछ इस तरह से चीज़ें दी गई हैं, ठीक है। इनको मैं जूम आउट करके दिखा देता हूँ। इसको वीडियो को पॉज करके अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ भी सकते हैं एक एक चीज़, ठीक है ना। और सभी प्रकार की सुविधाएँ उपलब्ध होती हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ें थी। इस तरह से आपको डेढ़ सौ शब्द के अंदर जो है सो कि रचनात्मक लेख लिखना था रेलवे स्टेशन के दृश्य के ऊपर, ठीक है। तो आपको आपको पूरे नंबर वहाँ पर मिल जाते। तो आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं अब।
अगला प्रश्न देखिए बच्चों, अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न आठ, जिसके अंदर बोल रखा है कि आपकी कॉलोनी में सफाई की अव्यवस्था की ओर ध्यान आकर्षित करते हुए नगर निगम के अधिकारियों को पत्र लिखकर अपने क्षेत्र में कचरा बिन, यानी कि जिसको आप डस्टबिन कह सकते हैं, लगवाने की मांग करनी है आपको, ठीक है। तो ये पत्र लिखना था आपको, किसको लिखना था आपको ये पत्र? नगर निगम के अधिकारियों को। तो इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं, मैंने फॉर्मेट बना दिया है, इस तरह से लिख सकते हैं आप। देखिए तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बच्चों, सबसे पहले आपको लिखना था यहाँ पर सेवा में नगर निगम अधिकारी क ख ग घ नगर, जो भी नगर का नाम नहीं दिया था हमें, तो ये कुछ भी आप लिख सकते थे। उसके बाद आ जाता हमारा विषय, विषय के अंदर आप बोल देते कॉलोनी में डस्टबिन लगवाने हेतु पत्र, ठीक है ना, आवेदन पत्र इस तरह से कह सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप लिख देते महोदय, फिर इस तरह से लिख देते कि सविनय निवेदन यह है कि मैं श्रीमान जो है सो कि आपका ध्यान हमारे क ख ग कॉलोनी की बुरी अवस्था की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ, और ठीक है ना, और हाल ही में कूड़ेदान न होने के कारण क्या है, नगर में हर जगह नालियों की गंदगी फैल गई है, ठीक है, इस तरह से आप बोल सकते हैं। आगे देखिए, कई स्थानों पर बहुत ज़्यादा गंदगी हो गई है, जगह जगह पर अनेक कूड़े के छोटे छोटे ढेर बन गए हैं, जिससे कि दुर्घट दुर्गंध और बीमारी फैल रही हैं, ठीक है ना। सड़कों पर यातायात व्यवस्था भी अस्त व्यस्त रहता है हमारा। आपसे प्रार्थना है कि जो है सो कि नगर की इस दुर्व्यवस्था पर ध्यान देते हुए इसे यथाशीघ्र सुधारने का प्रयास या मतलब प्रयास करे, कह सकते हैं प्रयत्न करे या आरंभ किया जाए, ठीक है ना, इस चीज़ को ठीक करने का, और जिससे कि समस्याओं को और अधिक बढ़ने से रोका जा सकता है, ठीक है। इस तरह से मैंने एक कंटेंट बना दिया है ताकि आपको आसानी हो समझने में बच्चों। और नीचे आ जाएगा आपका भवदीय जो भी है सो कि, और उसके बाद डेट डाल देंगे आप, जैसे कि आज का डेट है आठ अप्रैल दो हज़ार इक्कीस, और उसके बाद क ख ग घ नगर। तो ये फॉर्मेट है बच्चों, इस फॉर्मेट में आपको इस तरह से करके ये लिख देना था जो है सो कि, तो आपको पूरे नंबर यहाँ पर मिल जाते बच्चों। तो I hope कि ये कैसे लिखना था आपको नगर निगम के अधिकारियों को पत्र, वो आपको मोटा मोटा समझ में आ गया होगा। हिंट देने के लिए मैंने इतना बना दिया आपके लिए, ठीक है, और इसको ही थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन करके लिख देते तो आपको पूरे नंबर मिल जाते। तो चलिए बच्चों अगला प्रश्न देख लेते हैं अब बच्चों। अगला प्रश्न भी हमारा बच्चों जो है सो कि आठवें प्रश्न के अंदर ही अथवा वाला प्रश्न है, ठीक है, यानी कि अगर आपको ये वाला प्रश्न नहीं आता है, ठीक है, तो नीचे जो ये वाला प्रश्न दिया गया है ये आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका भी आंसर मैं आपको बता देता हूँ बच्चों। इसका आंसर देखिए कि अपनी कॉलोनी में प्रदूषण जो है सो कि मतलब प्रदूषित पानी की सप्लाई की समस्या का उल्लेख करते हुए जनसत्ता के संपादक को आपको पत्र लिखना है, ठीक है। तो इसका आंसर इस तरह से आप लिख सकते तो जो है सो कि संपादक को हमें पत्र लिखना है, तो इस तरह से आप लिख सकते हैं बच्चों कि सेवा में संपादक महोदय, ठीक है ना, जनसत्ता, नई दिल्ली ग्यारह डबल जीरो बयालीस, क्योंकि कोई एड्रेस तो दिया नहीं है। उसके बाद विषय डाल देना है बच्चों आपको कि कॉलोनी में प्रदूषित पानी की सप्लाई की समस्या का उल्लेख हेतु पत्र, ठीक है, ये है आपका। और उसके बाद महोदय करके यहाँ पर पूरा पूरा कंटेंट जो है सो कि आपको लिख देना है। ये कंटेंट इस तरह से आप देख ही सकते हैं, मतलब इसको पढ़िए मत, ये कंटेंट मैंने ऐसे ही लिखा हुआ है, ठीक है ना, ये किसी और टॉपिक पे है। तो मोटा मोटा यहाँ पर मैं आपको फॉर्मेट बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि सेवा में डालना है संपादक महोदय जनसत्ता नई दिल्ली ग्यारह डबल जीरो बयालीस, इस तरह से लिख सकते थे आप। विषय डालना है कि कॉलोनी में प्रदूषित पानी की सप्लाई की समस्या का उल्लेख हेतु पत्र है ये, महोदय करके यहाँ पर पूरा पूरा विस्तार कर देना है, कैसे लिखना है वो आप देख पा रहे होंगे। उसके बाद नीचे आ जाता है लास्ट की लाइनों में आप धन्यवाद दे देंगे, आपका जो है विश्वासीय जो भी आपका नाम है क ख ग घ, और उसके बाद आप पता जो है सो कि परीक्षा भवन नई दिल्ली, इस तरह से करके आप लिख सकते थे। तो ये था आपका इसका फॉर्मेट कि आप किस तरह से जो है सो कि संपादक को पत्र लिख सकते हैं। ऊपर जो मैंने आपको पत्र बताया पीछे वो आपका था कि किस तरह से नगर निगम के अधिकारियों को कंप्लेन लेटर लिख सकते हैं, ठीक है। I hope कि ये दोनों चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। आगे चलते हैं बच्चों, अगला देख लेते हैं अब हम। अगला प्रश्न देखिए बच्चों, ये आठवां क्वेश्चन आपका खत्म होता है। अब आता है हमारा नौवां क्वेश्चन। नौवां क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, नौवे का क है, हमसे पूछ रहा है कि अखबार में संपादकीय लेख कहाँ होता है और इसे कौन लिखता है तथा इसकी क्या विशेषताएं होती हैं, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर देख लीजिए बच्चों। तो आंसर कुछ इस तरह से आप लिख सकते थे कि संपादकीय पृष्ठ जो होता है वो समाचार पत्र का सबसे महत्वपूर्ण पृष्ठ माना जाता है, ठीक है। इस पृष्ठ पर, ठीक है ना, अखबार विभिन्न घटनाओं और समाचारों पर अपनी राय रखता है, ठीक है ना, ये आप कह सकते थे, और इसे ही संपादकीय कहा जाता है, ठीक है ना। और इसके अतिरिक्त विभिन्न विषयों पर विशेषज्ञ महत्वपूर्ण मुद्दों पर अपने विचार लेख के रूप में प्रस्तुत करते हैं। आमतौर पर संपादक के नाम पर आ, ना, नाम पत्र भी इसी पृष्ठ पर प्रकाशित किए जाते हैं। और आगे देखिए बच्चों, अगला है कि वह घटनाओं पर आम लोगों की टिप्पणी होती है, मतलब वो जो घटनाएं होती है उस पर आम लोगों की टिप्पणी होती है और समाचार पत्र उसे महत्वपूर्ण मानते हैं। तो कुछ इस तरह से थोड़ा सा इसके अंदर से हिंट लेकर के आपको अपना जो है सो कि जो आपका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग लिख देना था। और उसकी अगर हम लोग विशेषताओं के बारे में बात कर लें कि इसकी क्या क्या विशेषताएँ हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहला है आपका संपादकीय लेख की शैली जो है प्रभाव पादक होती है एवं सजीव होनी चाहिए, ये एक विशेषता आप कह सकते हैं। अगला आप कह सकते हैं कि भाषा स्पष्ट होनी चाहिए, सशक्त और प्रखर हो, ठीक है। अगला है आपका कि चुटीलेपन से भी लेख अपेक्षाकृत आकर्षक बन जाता है, ठीक है ना। तो ये आपका, और आगे कुछ और आप लिख सकते हैं जैसे कि संपादक की प्रत्येक बात में बेबा बेबाकीपन हो, ठीक है, ये आप लिख सकते हैं। अगला है कि ढुलमुल शैली अथवा हर बात को सही ठहराना अथवा अंत में कुछ न कहना, ये संपादकीय के दोष माने जाते हैं। अंततः संपादक को इससे बचना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ विशेषताओं की आप बात कर दे रहे थे तो आपको पूरे नंबर मिल जाते। तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अब इसी प्रश्न के अथवा में आप देख पा रहे होंगे बच्चों, नौवे के अथवा में ही हमसे पूछ रहा है कि बीट रिपोर्टिंग व विशेषीकृत रिपोर्टिंग में क्या अंतर होता है, ठीक है। तो ये देखिए बच्चों क्या अंतर होता है। तो आई होप कि आपको दिख पा रहा होगा बच्चों यहाँ पर। देखिए जो बीट रिपोर्टिंग होता है और विशेषीकृत रिपोर्टिंग होता है उसमें अंतर क्या होता है। पहला देखिए बीट रिपोर्टिंग, बीट रिपोर्टिंग के लिए संवाददाता में उस क्षेत्र की जानकारी होना पर्याप्त है, ठीक है ना, और उसे सामान्य तौर पर खबरें ही लिखनी होती है, ठीक है। और दूसरा है बीट रिपोर्टिंग में कि बीट कवर करने वाले रिपोर्टर को संवाददाता कहा जाता है, ठीक है। और अगला देखिए बच्चों, जो ये तो था आपका बीट रिपोर्टिंग। अगर आगे हम बात करें बच्चों तो अगला आएगा हमारा विशेषीकृत रिपोर्टिंग क्या होता है। इसके अंदर क्या होता है मैं आपको जूम करके दिखाने का प्रयास करता हूँ। ओके, तो देखिए इसके अंदर क्या होता है हमारा कि विशेषीकृत रिपोर्टिंग के लिए संवाददाता जो होता है उसको सामान्य खबरों से आगे बढ़कर उस क्षेत्र से जुड़ी सूचनाओं का बारीकी से विश्लेषण कर पाठकों के लिए उसका अर्थ स्पष्ट करना होता है, ठीक है। और दूसरा आप लिख देंगे विशेषीकृत में कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, कि विशेषीकृत रिपोर्टिंग करने वाले रिपोर्टर को विशेष संवाददाता कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका अंतर हो जाएगा कि बीट रिपोर्टिंग क्या होता है और विशेषीकृत रिपोर्टिंग क्या होता है आपका। तो अगर आप वीडियो को पॉज करके भी पढ़ना चाहते हैं, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देख लेते हैं आपका। अगला देखिए बच्चों, इसी का ख है आपका, नौवे का ख, कि एंकर पैकेज को स्पष्ट करना है आपको। तो देखिए एंकर पैकेज क्या होता है बच्चों, तो देखिए बच्चों एंकर पैकेज क्या होता है आपका। जो एंकर पैकेज होता है वो पैकेज किसी भी खबर को संपूर्ण संपूर्णता के साथ पेश करने का एक जरिया होता है। संपूर्ण रूप से जिस खबर को आप पेश कर दें तो उसका एक जरिया होता है। इसमें संबंधित घटनाओं के दृश्य, इससे जुड़े लोगों की वाइट ग्राफी, ठीक है ना, और जरित ज़रूरी सूचनाएं आदि होती हैं, ठीक है ना। और टेलीविज़न लेखन इन तमाम रूपों को ध्यान में रखकर किया जाता है, ठीक है ना। और जहाँ जैसी ज़रूरत होती है वहाँ वैसे वाक्यों का इस्तेमाल होता है। तो ये होता है आपका एंकर पैकेज। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे अगर आप इसको पॉज करके ध्यान से पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिए, ठीक है ना, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आगे चलते हैं बच्चों। अगला देखिए बच्चों, ये आपका जो है सो कि क्वेश्चन नंबर जो नौवा है उसका ख का अथवा वाला क्वेश्चन पूछ रहे हैं हमसे कि टेलीविज़न समाचार की भाषा शैली की किन्हीं चार विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो जो टेलीविज़न समाचार होता है उसकी जो भाषा शैली होती है उसकी चार विशेषताएं बतानी है हमें। तो चलिए देख लेते हैं बच्चों। तो इसका उत्तर देख लीजिए बच्चों, टेलीविज़न के अंदर देखिए देख क्या कह रहा है कि टेलीविज़न जनसंचार का दृश्य श्रव्य माध्यम है, ठीक है ना। और टेलीविज़न भी रेडियो की भांति एक रेखीय माध्यम है, ये आप कह सकते हैं। और टीवी में शब्दों व ध्वनियों की अपेक्षा दृश्यों यानी कि तस्वीरों का महत्व अधिक होता है। और टीवी में शब्द दृश्यों के अनुरूप तथा उनके सहयोगी कह सकते हैं रूप में चलते हैं। और टेलीविज़न में कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक खबर बताने की शैली का प्रयोग किया जाता है। अंततः टीवी में समाचार लेखन की प्रमुख शर्त दृश्य के साथ लेखन है, ठीक है। तो ये आप इसका आंसर लिख सकते हैं बच्चों। I hope कि क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट भी लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दसवां हमारा कि कहानी के तत्वों पर संक्षेप में प्रकाश डालिए, ठीक है ना। तो जो कहानी के तत्व होते हैं उनके बारे में आपको बताना है। तो ये देखिए बच्चों, यहाँ पर मैंने सब हेडिंग वाइज आपको बता दिया है, इसको आपको संक्षेप में लिखना था, ठीक है। तो ये देखिए कहानी के विभिन्न तत्व जो कि इस प्रकार से है। पहला आपका कथानक आ जाएगा, दूसरा आ जाएगा द्वंद्व आ जाएगा आपका, तीसरा आ जाएगा देश काल और वातावरण आ जाएगा, चौथा आ जाएगा पात्र, ठीक है, और उसके बाद आ जाएगा आपका चरित्र चित्रण, फिर आ जाएगा संवाद, फिर आ जाएगा भाषा शैली, फिर आ जाएगा चरमोत्कर्ष। तो इस तरह से इनको जो है सो कि संक्षेप में आपको बता देना था तो आपको नंबर मिल जाते। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, इसी के अंदर अथवा में हमसे पूछ रहा है बच्चों कि आपका जो है सो कि नाटक, ठीक है, नाटक कहानी से किस रूप में भिन्न होता है। जो नाटक होता है वो कहानी से किस रूप में भिन्न होता है, उसके बारे में हमें बताना है। तो ये देखिए बच्चों, तो यहाँ पर आप उत्तर देख सकते हैं बच्चों, एज it is मैंने आपका जो है सो कि सपोर्टिंग में से ले लिया है इसका उत्तर, ठीक है। देखिए मैं आपको पढ़ के भी बता देता हूँ। नाटक, ठीक है, ध्यान से आप भी देखिए, नाटक एक दृश्य विधा है, ठीक है ना। इसे हम अन्य गद्य विधाओं से इसलिए अलग भी मानते हैं क्योंकि नाटक भी कहानी, उपन्यास, कविता, निबंध आदि की तरह साहित्य के अंतर्गत ही आता है, ठीक है। पर यह अन्य विधाओं से इसलिए अलग है क्योंकि वह अपने लिखित रूप से दृश्यता की ओर बढ़ता है। नाटक केवल अन्य विधाओं की भांति केवल एक आयामी नहीं है। नाटक का जब तक मंचन नहीं होता तब तक वह संपूर्ण रूप व सफल रूप से आ, मैं कह सकते हैं प्राप्त नहीं कर सकता, ठीक है ना। उसको मंच पे हमें दिखाना ही दिखाना पड़ेगा। अंततः कहा जा सकता है कि नाटक को केवल पाठक वर्ग नहीं दर्शक वर्ग भी प्राप्त है, ठीक है ना। नाटक को केवल पढ़ा नहीं जा सकता, मतलब उसको देखने वाले भी होते हैं। और साहित्य भी अन्य विधाएँ पढ़ने या फिर सुनने तक की यात्राएँ करती हैं, ठीक है ना। परंतु नाटक पढ़ने, सुनने और देखने के गुण को भी अपने भीतर रखता है। तो ये आपका उसका उत्तर हो जाता है। I hope कि ये भी समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं अब हम। अगला है बच्चों उसी दसवें क्वेश्चन का जो है सो कि हमारा ख वाला है कि कविता लेखन के संबंध में प्रचलित दो मतों का उल्लेख कीजिए। जो जो कविता लेखन के संबंध में दो मत हैं हमारे, उनका उल्लेख करना है। तो ये देखिए बच्चों, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बच्चों, मैंने एज it is आपका जो है सो कि ये सपोर्टिंग मटेरियल में दिया ही हुआ है। तो देखिए बच्चों क्या बता रखा है कि कविता लेखन के संबंध में दो मत मिलते हैं। एक का मानना है कि अन्य कलाओं के सामने आ, कह सकते हैं समान सॉरी कविता लेखन की कला को प्रशिक्षण द्वारा नहीं सिखाया जा सकता है, ठीक है ना, क्योंकि इसका संबंध मानवीय भावों से है। जबकि दूसरा मत कहता है कि अन्य कलाओं की भांति ही प्रशिक्षण के द्वारा कविता लेखन को भी सरल बनाया जा सकता है। तो दो मत हो जाते हैं, दोनों मतों का ये कहना है आपका, इस तरह से आपको पेपर में लिख देना था। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, इसी जो दसवें का ख है आपका, उसी के अंदर जो है सो कि अथवा में पूछ रखा है हमसे कि कहानी की परिभाषा स्पष्ट करनी है हमें। तो कहानी की परिभाषा ये देखिए बच्चों क्या होती है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बच्चों, कहानी की परिभाषा के बारे में लिखा गया है कि कहानी किसी घटना, पात्र या समस्या का क्रमबद्ध ब्यौरा होता है जिसमें परिवेश हो, ठीक है, द्वंद्वात्मकता हो, ठीक है, कथा का क्रमिक विकास हो, चरम उत्कर्ष का बिंदु हो, उसे कहानी कहा जाता है। कहानी जीवन का अविभाज्य अंग होता है। हर व्यक्ति अपनी बातें दूसरों को सुनाने और दूसरों की बातें सुनना चाहता है। कहानी लिखने का मूल भाव सब सम सब में सॉरी होता है और इसे कुछ लोग विकसित कर पाते हैं, ठीक है ना। तो यही है आपका कहानी की परिभाषा। तो I hope कि आपको कहानी की परिभाषा समझ में आ गई होगी बच्चों। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं बच्चों। अगला प्रश्न जो है हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर 50 से 60 शब्दों में देने हैं हमें। तो मैं आपको तीनों प्रश्नों के उत्तर बताऊंगा। पहला देखिए, पहला क्वेश्चन है कि एक कम कविता में कवि ने लोगों को आत्मनिर्भर, ठीक है, मालामाल व गतिशील होने के किन किन तरीकों की ओर संकेत किया है, ये बताना है आपको। तो इसका उत्तर देख लीजिए बच्चों। तो इसका उत्तर आप देख पा रहे होंगे बच्चों, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि कवि ने क्या बताया है। कवि ने बताया है कि आज़ादी के बाद लोग बेईमान, धोखाधड़ी, छल, भ्रष्टाचार, रिश्वत आदि गलत तरीके को अपनाकर मालामाल हुए हैं। इन लोगों ने अपने स्वार्थ के अलावा कुछ और नहीं दिखाई दिया इनको, ठीक है, मतलब नहीं दिखाई देता है। तो ये लोग इसी तरह अमीर हो रहे हैं, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको इस तरह से लिख देना था। I hope कि क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं अब अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा ख। देखिए ख में क्या बोल रहा है हमसे कि कविता का आरंभ तोड़ो तोड़ो से हुआ है, वह अंत गोडो गोडो से हुआ है, ठीक है ना। कवि ने ऐसा क्यों किया है, इसके बारे में बताना है। तो ये देख लीजिए बच्चों। तो इसका आंसर आप कुछ इस तरह से लिख सकते हैं बच्चों कि कविता का आरंभ तोड़ो तोड़ो से हुआ है, ठीक है ना। तोड़ो तोड़ो से करके कवि ने मनुष्य को विंध्य, खींच तथा बाधाएं इत्यादि को तोड़कर आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित किया है। इन सबको तोड़ो के बाद भी कह सकते हैं, तोड़ो के बाद ही मनुष्य के अंदर सृजन शक्ति का विकास होता है, ये बताया कवि ने। आगे देखिए, मनुष्य के सोचने और समझने की शक्ति का विकास होता है। विंध्य, खींच तथा बाधाएं मनुष्य के सृजन शक्ति तथा विचारों को प्रभावित करती हैं, ठीक है। तो ये आप बोल सकते हैं। आगे देखिए, गोड़ो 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 शब्द का प्रयोग आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करने के उद्देश्य से किया गया है, ठीक है। तो ये आप बता सकते हैं बच्चों। तो यही था आपका इसका आंसर। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न है ग्यारहवां प्रश्न। ग्यारहवां प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है कि विद्यापति की विरहिणी नायिका की मनोदशा का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो जो विद्यापति जी थे उनकी विरहिणी नायिका जो थी उनकी मनोदशा का वर्णन करना है अपने शब्दों में। तो इस तरह से देख सकते हैं आप कि मैं यहाँ पर पढ़ देता हूँ, इसको आप समझ लीजिए कि कवि यहाँ यह बताना चाहता है कि सच्चे प्रेम में व्यक्ति कभी भी तृप्त नहीं होता। नायिका भी जन्म जन्मांतर से नायक के साथ है, फिर भी वह उससे एक क्षण के लिए अलग नहीं रह नहीं होना चाहती है, ठीक है ना। और यही प्रेम का आदर्श रूप भी है, ठीक है ना। और प्रेम हमेशा नवीन रहता है, प्रेम जो होता है हमेशा नवीन रहता है, उससे तृप्त होना संभव नहीं है। यही नायिका की मनोदशा है। तो इस तरह से आपको आंसर लिख देना था। आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं बच्चों। अब आ गए हैं बच्चों हम लोग बारहवें प्रश्न पे, ठीक है ना। बारहवां प्रश्न में भी बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों को उत्तर देने हैं तीस से चालीस शब्दों में। यहाँ पर भी मैं आपको तीनों का आंसर बता दूंगा, ठीक है ना। तो पहला देखिए, पहला बोल रहा है कि युधिष्ठिर जैसे संकल्प से क्या अभिप्राय है, युधिष्ठिर जो थे उनके जैसा संकल्प से क्या अभिप्राय है वो बताना है आपको। तो इसका उत्तर देखिए बच्चों कि युधिष्ठिर जैसा संकल्प से तात्पर्य है सत्य के मार्ग पर अडिग होकर चलने की शक्ति होना, और युधिष्ठिर ने अपने जीवन में सत्य का मार्ग चुना था, इसके लिए उन्होंने विदुर तक को अपने सम्मुख झुकने पर विवश कर दिया था। तो ये इतना आपको लिख देना था तो आपको नंबर मिल जाते हैं। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, हमारा ख क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है बारहवें का कि राम के प्रति अपने श्रद्धा भाव को भरत किस प्रकार प्रकट करते हैं। तो इसका आंसर देखिए बच्चों, इसका आंसर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे बच्चों कि भरत, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, भरत अपने बड़े भाई राम से बहुत स्नेह करते हैं। वे स्वयं को अपने बड़े भाई राम का अनुचरण, ठीक है, मतलब अनुचर मानते हैं और उन्हें भगवान की तरह पूजा करते हैं, ठीक है ना। और वन में जब वह भाई से मिलने गए जाते हैं तो उनके सामने खड़े होकर वे प्रसन्नता से फूले नहीं समाते, मतलब बहुत खुश हो जाते हैं। और अपने भाई से मिलन होने पर अब उनकी आंखों में आंसुओं की जलधारा प्रभावित होने लगती है, मतलब आंसू वगैरह बहने लगते हैं। और अपने भाई को अपना स्वामी कहकर वह अपनी इच्छा प्रकट करते हैं। भाई की विशेषताओं का बखान करके वे अपनी श्रद्धा व्यक्त करते हैं और आशा करते हैं कि भाई के दर्शन प्राप्त होने के बाद सब अच्छा ही होगा। अपने वनवासी भाई की दशा देखकर वह दुखी हो जाते हैं, ठीक है ना, मतलब दुखी उठते हैं, दुख से भर जाते हैं कह सकते हो, क्योंकि वन में वन वनवास काटने गए हैं और स्वयं को इसका कारण मानते हैं। उनकी यह अधिकर मतलब अधीरता अपने बड़े भाई के प्रति अपार श्रद्धा का परिचय देता है। तो ये आप इतना लिख सकते थे तो आपको पूरे नंबर मिल जाते। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, अगला प्रश्न है हमारा ग वाला। इसमें बोल रहा है बच्चों कि देखिए कि अगहन मास में विरहिणी नायिका अपना व्यथा संदेश पति को कैसे पहुंचाना चाहती है, इसके ऊपर आपको बताना है। तो इसका उत्तर आप देख लीजिए बच्चों। देखिए बच्चों, मैं इसको जूम कर देता हूँ, ध्यान से आप इसको समझिए कि नागमती भंवरे और कौवे के माध्यम से अपने जो उनके पति होते हैं उनको संदेश भेजती हैं। और यदि तुम्हें, मतलब यहाँ पर बताया गया है कि यदि तुम्हें रास्ते में मेरे पति मिले तो कौवे और भंवरे को कहती है कि अगर आपको मेरे पति मिले रास्ते में तो उनसे यह कहना कि उनकी पत्नी विरह में जल जल कर मर रही है, ठीक है ना, और उसके शरीर में जो विरह की अग्नि निकल रही है उससे हम भी काले पड़ गए हैं, ठीक है ना। हम जो आपके पास संदेश लेकर के आए हैं, इतना अग्नि निकल रहा है कि हम भी काले पड़ गए, झुलस गए हैं, तो ये संदेश था। तो इस तरह से आपको इसका आंसर लिख देना था ग का। I hope कि समझ में आ गया होगा बच्चों आपको। अब देखिए बच्चों, हमारा जो है सो कि बारहवां क्वेश्चन भी खत्म हो गया। अब हम आ जाते हैं तेरहवें प्रश्न की ओर। तेरहवां प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं पचास से साठ शब्दों में, मैं तीनों बता दूंगा, जाहिर सी बात है। पहला आपका कि संवदिया हरगोविंद जो है, सॉरी हरगोबिंद जो है कि चारित्रिक विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। जो संवदिया था आपका हरगोबिंद, उसकी चारित्रिक विशेषताओं का उल्लेख करना है। तो जहाँ तक मैं समझ पाया इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है ना, अगर मैं सही हूँ तो इसके अंदर हमें बताना है आपका जो संवदिया था उसकी चारित्रिक विशेषताओं के बारे में बताना था, ठीक है ना। इसलिए मैंने इस तरह से लिख दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों कि आप देखिए कि हरगोविंद संवदिया की विशेषताएं जो कि इस प्रकार से है, ठीक है। अब मैंने एक एक करके लिखा है। पहला है, दिए गए संवाद को जैसे है वैसा ही बोल पड़ता है जो संवादिया होता है आपका। उसके बाद है कि संवाद के साथ भावों को भी वैसे ही बताता है वो। तीसरा है आपका संवाद को समय पर पहुंचा पहुंचाना, आप कह सकते हैं कि संवाद को सही समय पर पहुंचाता है एवं जो है सो कि संवादिया की ये एक विशेषता है। आगे आप कह सकते हैं बच्चों कि संवादिया को भावनाओं में नहीं बहना चाहिए, ये कह सकते हैं। उसे संवाद को भावनाओं से अलग रखना चाहिए, उसे मार्ग का ज्ञान होना चाहिए और उसके साथ साथ संवाद को पहुंचाने में गोपनीयता बहुत आवश्यक है। इसका आंसर एक बारी बच्चों आप मुझे कमेंट करके कमेंट सेक्शन में भी बताना कि तेरहवें क्वेश्चन का जो क आंसर आपने लिखा है वो क्या लिखा है, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं। अब अगला देखिए बच्चों, तेरहवें का जो ख है वो पूछ रहा है हमसे कि साझा लघु कथा में गन्ने की फसल तैयार होने पर किसान ने क्या चाहा व हाथी ने क्या किया, ठीक है। तो इसका आंसर देख लीजिए बच्चों।
ये इतना ही दे रखा है बच्चों सपोर्टिंग मटेरियल में आपका। तो मैंने एज it is पूरा का पूरा वहाँ से कट और यहाँ पर लाकर आपके सामने दिखा रहा हूँ मैं इसको कि इसको ध्यान से पढ़िए कि साझा में आज़ादी के बाद किसानों की बदहाली का वर्णन किया गया है, ठीक है। और साथ ही साथ ये बताया गया है कि पूंजीपतियों व गांव के प्रभुत्वशाली वर्ग की नज़र किसानों की ज़मीन और उत्पाद पर है, ठीक है ना, और वह हर संभव प्रयास द्वारा उसे हासिल करना चाहता है। हाथी समाज के अमीर और प्रभुत्वशाली वर्ग का प्रतीक है, जो किसान किसान जो होते हैं, किसानों की सारी मेहनत और कमाई धोखे से हड़प लेते हैं और किसानों को पता भी नहीं चलता है। किसान समक्ष कह सकते हैं सक्षम होते हुए भी लाचार रह जाते हैं। किसान जो होते हैं ना, सक्षम होते हुए भी लाचार रह जाते हैं। पूंजीपति जो लोग होते हैं उनका फ़ायदा उठा जाते हैं। तो इसका आंसर आप इस तरह से लिख सकते थे। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न है बच्चों आपका ग के अंदर आप देख सकते हैं तेरहवें का ग है कि दूसरा देवदास कहानी के शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट करनी है आपको, ठीक है। तो इसका जो है सो कि उत्तर देख लेते हैं बच्चों। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बच्चों कि लेखक ने कहानी का शीर्षक दूसरा देवदास जो है सोच समझ कर रखा है, जो कहानी के मूल कथ्य जो मतलब चीज़ है उसको स्पष्ट करने में समर्थ है। और शरत चंद की रचना देवदास में नायक देवदास पारो पर अपना प्रेम लुटाता है, ठीक है ना, और अंत तक जो अंत तक कह सकते हैं यह प्रेम एक निश्चल रूप में जीवित रहता है। उसी प्रकार संभव भी पारो को प्राप्त करने के लिए बेचैन है, ठीक है ना, और देवदास और पारो निश्चल प्रेम के प्रतीक है और इसीलिए संभव के लिए लेखिका ने दूसरा देवदास शीर्षक रखा है। तो इस तरह से आपको आंसर लिख देना था। I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, आपका अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब आ जाते हैं बच्चों चौदहवें प्रश्न की ओर। तो देखिए चौदहवां प्रश्न क्या बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए तीस से चालीस शब्दों में, ठीक है। तो हम जाहिर सी बात है तीनों का उत्तर देंगे आपको। क है आपका कि कभी-कभी किसी इलाके की संपदा ही उसका अभिशाप बन जाती है, जहां कोई वापसी नहीं के आधार पर पंक्तियों का आशय स्पष्ट करना है आपको। तो देखिए इसका उत्तर क्या होगा बच्चों, तो इसका आंसर इस तरह से आप लिख सकते हैं बच्चों कि कवि जो है वह इन शब्दों के माध्यम से बताना चाहता है कि यदि कोई इलाका खनिज संपन्न से युक्त है तो नहीं मानना चाहिए कि वह उसके लिए वरदान है। गहराई से देखे तो वह उसके लिए अभिशाप बन जाता है, ऐसा अभिशाप जो उसके नष्ट होने का कारण बन जाता है, ठीक है ना, और उसकी खनिज संपदा का दोहन करने के लिए उसका स्थान जो मतलब उखा कह सकते हैं उजाड़ दिया जाता है, मतलब खनिज संसाधन निकालने के लिए उसको उजाड़ दिया जाता है।
वो क वाला जो आपका आंसर था वो यहीं तक था। अब हम देखने वाले हैं ख का क्या उत्तर होगा आपका। ख में देखिए क्या पूछ रहा है हमसे कि निसंदेह शब्द को लेकर लेखक ने प्रेमघन स्मरण में किस प्रसंग का उल्लेख किया है, तो इसके बारे में हमें बताना है। तो इसका उत्तर देख लीजिए बच्चों। तो इसका उत्तर आप देख पा रहे होंगे बच्चों कि निसंदेह शब्द को लेकर लेखक ने इस प्रसंग का जिक्र किया है कि जब लेखक का परिचय हिंदी में प्रेमी मंडली से हुआ तो वहाँ प्राय लिखने तथा बोलने के लिए हिंदी भाषा का प्रयोग किया करते थे। तो ये आप पूरा पूरा लिख देते तो आपको नंबर मिल जाते। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, यहाँ पर हमसे चौदहवें के ग में क्या पूछ रहा है कि दुर्लभ बंधु की पेटियों, ठीक है ना, का कथा लिखिए। जो दुर्लभ बंधु है उनकी पेटियों का कथा लिखना है आपको। तो इसका भी उत्तर देख लीजिए बच्चों। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बच्चों, जो भारतेंदु हरिचंद के अनुवादित नाटक दुर्लभ बंधु में पुरुश्री के सामने तीन पेटियां रखी हुई थी, ठीक है ना, जिसमें से एक सोने की, दूसरी चांदी की और तीसरी लोहे की बनी हुई थी। इस तीनों में से एक पेटी में बंधु की प्रतिमूर्ति थी, ठीक है ना। तो इस तरह से आप कह सकते थे। आगे देखिए कि स्वयंवर के लिए जो आता उसे इन तीनों में से एक पेटी चुनने को कहा जाता है और अकड़बाज सोने की पेटी चुनता है और वापस लौट जाता है। लोभी चांदी की पेटी चुनता है, जबकि सच्चा प्रेमी लोहे की पेटी चुनकर घुड़दौड़ का पहला इनाम पाता है। तो इसका आंसर आपको इस तरह से लिख देना था। तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। तो बस बच्चों यही था आज का ये वीडियो। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा बच्चों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए इस वीडियो को। अगर आप हमारे चैनल पर नए आ गए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लाल कलर का बटन दबा करके। और एक छोटी सी बात और बोलना चाहूँगा बच्चों, थोड़ा सा जल्दी मैंने करवाया है इस पेपर को, ठीक है ना, क्योंकि अगर मैं थोड़ा लेट करवाता हूँ तो थोड़ा लेंदी पेपर हमारा सॉल्यूशन हो जाता है। लेकिन जहाँ तक मेरा से संभव हो पाया, मैंने जितना अच्छा करवा पाया अपना हंड्रेड परसेंट दिया आपको। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो जितना ज़्यादा से हो सके लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को। जितना ज़्यादा लाइक होगा इस वीडियो पे उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस बनाने के लिए। तो बस बच्चों आज का वीडियो यहीं तक था और मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।